Aamir Khan is known as Mister Perfectionist of Bollywood. जितने परफेक्शन से वो अपने सभी रोल को प्ले करते हैं, उतने ही परफेक्शन से आमिर अपने रोल्स को चूज भी करते हैं। अक्सर आमिर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के मामले में अपने ही फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ते नजर आते हैं और एक नई फिल्म के साथ एक नया ही रिकॉर्ड बना देते हैं। तो आज हम इस वीडियो में aamir khan की 5 highest IMDb rated movie के बारे में बताएंगे, जो आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए। पर उससे पहले मेरा नाम है तनु और आप देख रहे हैं Social Flux. Number 5, Rang De Basanti. Rang De Basanti is greatest film of all time. 2006 में जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तब इसने कई रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे। रंग दे बसंती अभी भी one of its kind movie है। जिस तरह से फिल्म में कंट्री में चल रहे करप्शन को पोर्ट्रे किया गया था, वैसे आज भी कई पॉलिटिकल फिल्म नहीं कर पाती है। रंग दे बसंती में हमें फ्रेंडशिप के इम्पोर्टेंस को भी बताया जाता है। इस फिल्म में कास्ट की परफॉर्मेंस, सिनेमेटोग्राफी और म्यूजिक सब कुछ टॉप नॉच है। एंड we believe कि रंग दे बसंती aamir khan की one of the best movie है। इसकी IMDb rating है 8.1।
जिंदगी जीने के दो ही तरीके होते हैं, एक जो हो रहा है होने दो, बर्दाश्त करते जाओ, या फिर जिम्मेदारी उठाओ उसे बदलने की।
नंबर 4 पे aamir khan की 3 फिल्म हैं, पीके, लगान और सरफरोश। इन तीनों मूवी की IMDb rating 8.1 है। यह तीनों ही मूवी अपने आप में काफी अच्छी हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सरफरोश के बारे में, जो 1999 में आई थी और इस फिल्म को रिलीज के वक्त काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। टेररिज्म जैसे सीरियस टॉपिक को जिस तरह से इस फिल्म में दिखाया गया वो ऑडियंस और क्रिटिक्स को काफी पसंद आया और aamir khan की परफॉर्मेंस की भी बहुत तारीफ हुई। दूसरी फिल्म है लगान, जो कि कितनी आइकॉनिक फिल्म है ये हम सबको पता है। लगान aamir khan के साथ साथ ऑडियंस के लिए भी बहुत स्पेशल फिल्म है और इस फिल्म की लेगेसी को मैच करना इम्पॉसिबल है। नंबर 3 पे है पीके, जो 2014 में आई यूनिक फिल्मों में से एक है। इस फिल्म को जितना अप्रिशिएट किया गया उतना ही बैकलैश भी झेलना पड़ा अपने कंट्रोवर्शियल टॉपिक के वजह से। पर क्रिटिसाइज होने के बाद भी पीके ने कमाई के मामले में बॉक्स ऑफिस पे कई रिकॉर्ड बनाए। नंबर 3, तारे ज़मीं पे। तारे ज़मीं पे मूवी में aamir khan ने सिर्फ एक्ट ही नहीं किया था बल्कि उसे प्रोड्यूस और डायरेक्ट भी किया था। तारे ज़मीं पे से ही aamir khan ने अपना डायरेक्शन डेब्यू किया था और इसके लिए उनकी बहुत तारीफ भी हुई थी। यह मूवी एक प्रॉपर मिक्स है इमोशनल ड्रामा का, जिसे हर एज के लोग एंजॉय कर सकते हैं। हमारे हिसाब से this movie is a pure form of art और अगर आप aamir khan के फैन हो तो आप इस मूवी को बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। तारे ज़मीं पे की IMDb rating है 8.3। नंबर 2, dangal. dangal के बारे में कौन नहीं जानता होगा।
dangal India की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म है और ये रिकॉर्ड आज तक कायम है। दंगल में हमें गीता फोगाट और बबीता कुमारी की कहानी दिखाई गई थी, जो इंडिया की पहली वर्ल्ड क्लास रेसलर थी। aamir khan ने इस फिल्म में गीता और बबीता के फादर महावीर सिंह का रोल प्ले किया था, जिनका बहुत बड़ा रोल था अपनी बेटियों की सक्सेस में। अब वो कैसे, ये तो आपको मूवी में ही पता चलेगा। दंगल की IMDb rating है 8.3।
हमारी चोरियां चोरों से कम है के?
Number 1, three idiots. भले ही कमाई के मामले में दंगल टॉप पे हो, पर रेटिंग के मामले में थ्री इडियट्स ही हर बार टॉप पे रहती है। इस मूवी का एक अलग ही मैजिक है, हर बार इस फिल्म को देखने में मजा आता है। Three idiots education system, passion, career जैसे टॉपिक पे बात करती है, वो भी काफी एंटरटेनिंग वे में। थ्री इडियट्स आज भी एक आइकॉनिक मूवी है जिसका रीमेक ऑलमोस्ट हर इंडस्ट्री में बन चुका है। इसकी IMDb rating है 8.4। तो यह थी वो aamir khan की 5 highest IMDb rated movies. आपके हिसाब से और कौन सी मूवी को इस लिस्ट में होना चाहिए था, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और aamir khan की आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है ये भी हमें बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।